हलो फ्रेंट्स तो हम लोग बनाने वाले कल्कुलेटर तो हम लोग एक बहुत बढ़िया कल्कुलेटर बनाने और बनाने जा रहे हैं बहुत अच्छा कल्कुलेटर हम लोग बनाएंगे कल्कुलेटर जो कि दो मोड्स पर काम करेगा एक नॉर्मन मोड्स पर और एक साइन्टि वो तरीका लोग नहीं बता पाते हैं, वो लोग बस calculator बना देते हैं, कैसा भी, तो हम लोग क्या करेंगे, इस सारी वीडियो में हम लोग देखेंगे, कि आप TK ENTER की यहाँ से कैसे perfect calculator बना सकते हो, और एकदम बढ़िया सा, जो कि normally आप use भी कर सको, ठीक है फ्रेंट्स, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग चलिए, start करते हैं, और आप हमारे साथ बने रही है, और मैं आपको complete और full एकदम best result दोंगा, चलिए, start करते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मेरे पास यहाँ पर piecham open है, हम लोग simply क्या करते हैं, file पे click करते हैं, और यहाँ पर new project पे click करेंगे, एक नया project हम लोग create करेंगे, और नया project का नाम देते हैं, हम लोग यहाँ calc youtube, ठीक है, उसके बाद यहां एक project interpreter का option है और new virtual environment already selected है तो आप इसी को select करिएगा है यहां पर new virtual new environment using this इसका मतलब होता है कि यह जो py charm क्या करेगा आपके लिए एक नया virtual environment आ देगा तो यह अच्छी चीज है क्योंकि क्या पता आप calculator में कोई ऐसी dependency use कर रहे हो जो सिर्फ इसी calculator के लिए हो तो उसी virtual environment में use होगी वो dependency या बाद में इसका exe बनाओगे distributable file बनाओगे तो उसमें क्या होगा वो dependency आप अलग पैचान सकते हो क्योंकि सारे सारा काम हम क्या करेंगे इसी पर करेंगे ठीक है तो make sure कि अगर आप जब भी कोई project बनाओ तो उसके लिए virtual environment बना लो और फिर काम करो तो यह पाईचान वही काम करेगा यह आपके लिए virtual environment खुद create कर देगा जिसमें आप dependencies को अलग कर सकते हो बट फिर वह अगर आप इस प्रोजेक्ट को complete करने के बाद सारे operations normal mode scientific mode और audio audio जो भी लगाने के बाद हम इसका distributed file हम लोग exe file भी executable file भी बना देंगे और उस पर अलड़ी मैंने वीडियो बना के रखी है तो वो वीडियो का link मैं दे दोंगा आप लोग देख लिएगा उसके बाद इस calculator को आप use भी कर पाऊगे simply जब आपने इतना select कर लिया अब आप simply का कर दिये इसको create कर दिजे और फिर यह कुछ कह रहा है yes कर दिये कह रहा है the directory you have chosen is not empty would you like to create yes कर दिजे यह आपके लिए क्या करेगा project को create कर देगा simply देखे project को create कर देगा और यहाँ पे आपका interpreter वगरा सब configure कर देगा आपको कुछ नहीं करना है ठीक है आपको अब हम लोग क्या कर सकते हैं इस project में files को create कर सकते हैं तो simply हम अपने project पे इसको open कर लेंगे इस arrow पे click करेंगे और यह है हमारा python का interpreter environment है virtual environment और हम अपने project पे right click करेंगे और यहाँ पे एक file बना लेंगे simply जिसका नाम देदेंगे main यह हमारी file होगी जहाँ पे हम coding करेंगे तो simply हमारी file मन भी गई यह देखे main.py और यह हमारे right में open भी हो गई है नहीं भी open होगी है तो आप इस पर double click करके simply इसको open कर सकते हैं और फिर आप एक बार testing कर लेजे कि project में जो file बनाई है उसमें कोई code चल रहा है कि नहीं तो हम लिग देते है program started simply program started तो अगर थोड़ा सा font बढ़ा कर देता हूँ अब आप right click करें simply इस file को run करिए अगर देखे आपका सब कुछ configure सही से हुआ होगा तो यह पे program started को output आ जाएगा इसका मतलब सब कुछ सही है अब हम लोग project बनाना start करते हैं तो सबसे पहले project बनाने के लिए कुछ आपको preparation करन कि अगर आपको project बनाना है तो क्या-क्या चीजे required है यह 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 आपको पता करना चाहिए उसके थोड़े सी preparation करनी चाहिए तो हम लोग यहाँ पे कुछ वही बात करेंगे सबसे पहले हम लोग को एक पाई चाम की ID थी required थी वो यूज कर लिया interpreter हो गएरा सब लोग configure कर लिया प्रोजेक्ट बन गया फाइल बन गई अब हमें क्या चाहिए होगा एक photo चाहिए होगी एक photo चाहिए होगी simply जिसमें हम लोग क्या कर पाएंगे हम लोग उस photo को यूज कर पाएंगे तो मेरे पास एक photo है हम लोग लाएंगे अपने project में तो मैं आपको दिखा देता हूँ व और अगर हमें बड़ी फोटो उस करने होगी तो यह वाली उस कर लेंगे यह आइकन जो मैंने डाउनलोड किया वो नेट से डाउनलोड किया आप कोई भी फोटो डाउनलोड कर सकते हो सिंप्ली मैं इन दोनों को कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद अपने पाइचाम में यहां पर देखें कैलसी यूटूब पे अपने प्रोजेक्ट पर राइट लिक करूँगा निव पर जाओंगा और यहां एक डारेक्टरी बना लूँगा जिसका नाम दूँगा आपको और कई फोटो यूज़ करनी ही तो नेट पे जाके इसको डाउनलोड करके यहां पर यूज़ कर सकते हैं तो हम लोग क्या करते हैं कोडिंग करना शार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ simply धहां से देखिए हम लोग import करते हैं library तो हम लेखेंगे from tk enter import asterisk tk enter की सारी classes variables जो भी है उसके अंदर हमने क्या कर लिया import कर लिया next चीज क्या करते हम लोग simply धहां से देखिए हम लोग क्या करेंगे एक window बनाएंगे तो मैं comment का बहुत जादा यूज करता हूँ और कुछ चीज़े मैं आपको और बताने वाला हूँ simply जो हम लोग coding करने जा रहे हैं वो होगा functional तरीका काम करने का that means हम बनाएंगे हम सारा project बना देंगे with the help of functions classes हम लोग बहुत कम यूज करेंगे but इस से भी अच्छा तरीका है classes अगर आप class object की coding जानते हैं तो आप अपना calculator बनाएं with the help of class and object तो वो coding जादा बेटर होती है that means उसको करने में जापको जादे features मिलेंगे आप बहुत सारी जीजे कर पा होगे एक बार class बना लोगे फिर जैसा ही जैसे object बनाते जाओगे आपके उतने instance बनते जाएंगे calculator के तो अगर आपको class object की coding आती है या आपका बैग्राउंड जावा बैग्राउंड है तो आपके लिए best है आप class object ही use करें coding करने के लिए बट हम लोग क्योंकि हम लोग beginners को target कर रहे हैं या जो experience भी है उनको भी target कर रहे हैं beginner जो अभी सीख रहे हैं उनको ये चीज़ सिखाने के लिए मैं क्या करूँगा functional programming के help से calculator बनाओंगा बट हम कोसिस करेंगे आने वाले समय में हम class object को use करें भी calculator बनाएं तो अभी हम लोग को functional programming करनी तो सारा काम function से होगा तो हम यहां जो भी काम करना होगा एक function create करेंगे तो फिल आल अभी हम लोग एक window create करने जा रहे हैं तो हम यह लग देंगे creating a window creating a window ठीक है window कैसे create करनेंगे अब जो आपने library यहां पर import किये tk enter की इसके अंदर एक class होती है tk class तो simply आप tk का object बना लिजे जैसे ही आप object बनाओगे इसको एक variable मेरा clue तो variable में हम इसका नाम देंगे window ठीक है जैसे हमने object बनाया है यह हमारी main window है और हम लोग क्या कर पाएंगे इस window को visible कर पाएंगे तो visible कैसे करेंगे जैसे आप window.main loop लिखोगे तो आपकी window visible हो जाएगी में लूप क्या करता है आपकी window को बार बार सो करता रहता है तो हमने window.main loop कॉल कर लिया है और यह main loop क्या करेगा हमारी इस window को loop में डाल देगा तो हमारी window बार बार visible होगी that means हमको continuously visible दिखेगी मैं एक बार क्या करता हूँ अपने project को right click करता हूँ और run करता हूँ simply और simply देखें यहाँ पे हमारी window एक छोटी सी window बन गई अब हम लोग क्या करते है इस window का थोड़ा सा height और width बढ़ा करते है तो यह वे करेंगे simply जहाँ पर हमने window create किया है इसके नीचे आ जाएंगे तो हम लिखेंगे window.title सबसे पहले मैं title set करूंगा और title देदूंगा my calculator ठीक है simple next हम आएंगे window.or geometry call करेंगे और geometry में हम लोग को देना है width और height width मतलब यह horizontal चीज़े और height मतलब वर्टिकल चीज़ तो आपको एक string देनी होती है जिसमें आपको कुछ ऐसा format लिखना होता है सबसे पहले लिखनी होती है width और width के बद आपको लिखना होता है यह x small x और उसके बाद आपको लिखनी होती height ऐसा ही format में आपको width और height देनी पड़ेगी ठीक है तो चले हम लोग क्या करते हैं देते हैं इसको width और height तो हम लोग यहाँ पर देते हैं 600 इसकी width into 500 और rightly करते हैं simply run पर करते हैं और देखते हैं क्या होता इसको फड़ा सा हम लोग और पड़ा करें इसको थोड़ा-सघ्ट करने कुछ ऐसा करने कुछार कर देगी यहां तक calculator या इतना और इसको इसकी width हम छोटी करेंगे इतनी करेंगे ठीक है तो चले करते हैं, तो width जहां पर दिखें, यह हमारी width, तो इसको थोड़ा छोटी कर देते हैं, 450 और इसको कर देते हैं, 600 और फिर हम लोग क्या करते हैं, इसको save करते हैं, right click करते हैं, run करते हैं, तो देखें, perfect और यहां पर देखें, title पर भी my calculator लिखके आ गया, that means हमारा यहा करना क्या है, सबसे पहले यहां पर calculator का icon लगाना है, फिर नीचे लिखना है, my calculator, उसके बाद field लगाना है, तो एक एक काम करते है, step by step, सबसे पहले यहां पर photo लगाते है, ठीक है, तो photo लगाएंगे, तो हमा, main loop में डालने से पहले हैं, हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहां लेबल उस करेंगे photo के लिए क्या उस करेंगे level तो हम यहाँ पर लिख देंगे picture level ठीक है आप लेबल बनाएंगे एक ऐसे simply आप लेबल वाली class जैसे आप लेबल वाली class यूज करोगे आपका लेबल बन जाएगा और लेबल एक variable में आप रख दीजिए तो मैं कहता हूँ heading level आगर कुछ लिखना होता तो हम text देते लेंकिन उससे भी पहले हमें ये लिखना है कि ये इससे भी पहले हमें ये reference देना है कि ये label किस window में जाएगा तो यह label जो होगा हमारी main window में जाएगा तो हम यहाँ पर main window का reference दे देंगे simply मैं आपको बहुत ही अराम से समझा रहा हूँ that means हमको इस label को add करना है इस window में इसको ऐसा भी समझ सकते हैं कि इस label का जो parent होगा वो window होगा और फिर हम comma लगाएंगे और यहाँ पर अगर इसके उपर कुछ लिखना होता for example आपको लिखना है तो आप text attributes करोगे और यहाँ लिख दोगे my level ठीक है तो आपको यह text दिखाएगा अब बाद में tick enter में क्या होता है कोई भी काम आपको करना होता है जैसे आपने heading level बनाया है तो उसको pack करना होगा तो हम लिख देंगे pack अब यह pack क्या होता है pack का मतलब होता है कि हमें इस window को इस वाली heading level को block में set करना है अब block यह हम set कर सकते हैं top पे left पे right पे bottom पे तो मैं लिखूँगा यहाँ पे side और side में simply मैं कहाता हूँगा भाई मुझे इसको ले जाना है अपने window के top पे that's it अब right click करके अगर मैं यहाँ पे run करता हूँ तो ध्याँ से देखो आपकी window के यहाँ पे my label आ गया अगर आप ध्याँ से देख पाऊ my label बट हमें यहाँ my label नहीं लिखना था that means हम टेक्स्ट में my label लिखेती तो यहाँ my label आ गया था हमें यहाँ photo ə फोटो फोई image लगानी है तो image लगाने के लिए Simply देख'j लिए सब लोग, image लगाने के लिए हम लोग text वाला ''A attribution नहीं उस् tego यूस्ट करते हैं अब लोग रोग रुवाट करते हैं अब लोगu JOHNS करते हैं फोटो इमेज को लिखोगे फाइल उन्वायाब और हमारी जो इमैज है देखिए सबसे पहले img folder में और उसके अंदर cal1.png, cal2.png तो simply यहाँ पर हम देखेंगे img folder slash slash के अंदर हम देदेंगे cal1.png और हम यह जो photo load होगी वो इस pic में रखेंगी तो इस pic का reference हम लोग यहाँ पर pass कर देंगे simply अब हम लोग क्या करेंगे right click करेंगे और अपने project को फिर से run करेंगे और देखें यहाँ पर छोटी सी हलकी image आ गई है ठीक है अब हम लोग क्या करते हैं क्योंकि हमारे पास दो image थी एक pic 2 थी pic 2 का resolution थोड़ा अच्छा था तो हम लोग यहाँ पर pic 1 न use करेंगे हम लोग आपको एक best resolution मिल जाए गई देखें simple आपकी heading आ गई यहाँ पर heading वाला level आ गया अब हमें इसको थोड़ा सा उपर से padding देनी है उपर से नीचे से आप उपर से तो simply आप pack देखें हमने इसको pack किया था top पे तो यह हमारी window के top पे आया actually मैं paint open कर लेता हूं क्योंकि मुझे ब variable था वो था हमारा window variable ठीक है अब इस window में हम लोग ने सबसे पहले top पे लगा दिया है अपना यहाँ पे picture, सबसे पहले top पे picture लग गया है यह एक level है, और यहाँ पर हम लोग ने level लगा दिया यहाँ पर हमारी दिख गई है picture, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं picture, अब लिख देते हैं क्योंकि हम बना नहीं सकते हैं यहाँ बनाने का कोई मतलब भी नहीं क्योंकि हम लोग यह ऐसे ही temporary बना अब हम लोग क्या करेंगे, इसके नीचे कोसिस करेंगे लगाने का, यहाँ पर एक calculator heading लिखने कोसिस करेंगे तो simply मैं यहाँ पर एक level फिर से लगाऊंगा, आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर बना के तो मैं rectangle चूस करता हूँ और यहाँ पर हम लोग इसके नीचे जस्ट लगाने वाले हैं यहाँ पर heading देने वाले हैं अपने calculator का title जैसे brand है तो हम यहाँ पर देदेंगे my calculator ठीक है और यह हमारा brand है इसका हम heading यहाँ पर देंगे मैं my calculator इस picture के नीचे दिखाएंगे चले उससे पहले हम लोग को एक padding देनी हलकी सी तो आप side जहाँ टॉप लिखे है यहाँ पैक में comma लगाएंगे और यहाँ लिख देंगे pad y और pad y में unit आप pass कर देंगे 10 और 10 फिर आप project को run करके देख लिजे 10 अगर अच्छा है देखे ऊपर से हलकी सी padding आगई 10 अच्छा है तो ठीक है अगर आप इसको अपने हिसाब से increase करके अरजिस्ट कर लेजे थुड़ा सा आप time दीजिए patience रखिए देखे बीच में आ गया अब हम लोग क्या करते है heading लगाते हैं तो heading के लिए simply देखे हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर अपनी यह heading ऊपर हम लोग ने picture level बनाया था अब हम लोग बना जाए जाए heading level बनाने जा रहे हैं ठीक है और heading level simply यहां से देखे कैसे बनाएंगे exactly वैसे ही label बनानेगा label class यूज करेंगे और इसको हम लोग heading वाले variable में simply क्या करेंगे store कर लेंगे heading level heading ठीक है अब heading level में हम लोग को यह भी बताना होगा कि यह level किस में जाएगा तो हम गाएंगे यह level हमारी main window में जाएगा देखे यहां पे अगर आप paint में देखे तो जो आप level बना रहे हो my calculator वो आपने बोल दिया इस window पे जाएगा ठीक है विंडो पे जाएगा उसके पाद इस text में लिखना क्या है तो text पे हमें लिखना है my calculator ठीक है इसके text पे my calculator जाएगा और इसका font भी set कर सकते हैं तो हम लोग यहां पे comma लगाएंगे और font वाले variable में हम लोग font पास करेंगे but simply maximum लोग क्या करते हैं variables ठीक है some useful variables तो इसको एक में कर दिजिए और यहां पे एक variable आप बना लिए simply जहां से देखे किस type का variable होगा वो font का variable होगा उसमें आप एक tuple बनाईए और उसमें सबसे पहले आप font लिख दिजिए तो अगर आपको font याद है तो लिख दिजिए font family और अगर family नहीं आदे तो छोड़ दिजिए तो मैं यहां पे एक font family लिख देता हूँ आप ms word में जाके copy कर सकते हो और simply यहां पे आपको लिखना है उसका size तो हम कहेंगे जो heading होगा भाई वो 22 होगा ठीक है अब इसी font को हम लोग यहां पे यूज़ करेंगे तो आपको simply इसको हटाके यहां पे लिखना है font ठीक है तो देखो आपका इसका font सेट हो जाएगा अब हम लोग क्या करते हैं इस heading को भी add करते हैं अपनी main window पे with the help of pack तो हम लिखेंगे heading dot pack अब pack में हम लोग pass करतेंगे side इसको भी हम top पे ले जाएंगे तो हम लिखेंगे side is equal to top simply side अगर top दे दो गए और अगर run करते हो तो simply देखना आपका यह देखे perfect हुआ क्या यहां पे देखे actually हमारा जो label है यह वाला label heading वाला यह भी मैंने top पे add दो किया है बट top पे add किया है लेकिन एक already element था एक label था जिसमें picture लगा था एक label यहां पे हम लोग नए add किया तो वो इसके नीचे आ गया pack की help से इसके नीचे आ गया हम लोग इसको bold भी कर सकते हैं तो अगर आपको bold करना है तो simply आप अपने font में आईए और यहां पे आप एक और चीज़ पास कर दीज़े bold और simply save करके इसको run करिए तो आपका देखे calculator का जो font था वो bold भी हो गया इसको underline भी कर सकते हो आप simply bold के बगल में underline पास कर दो तो आपका पूरा का पूरा calculator जो लिखा था वो देखे underline हो जाए आप क्या कर सकते हो एक calculator एक अगर text underline करना है तो आप इस label में आके यहाँ पे underline attribute भी उज़ कर सकते हो underline is equal to और हम गएंगे 0 तो 0 वाला character यह underline कर देगा simply देखे यह देखे है my perfect हमारा calculator तो अभी क्या लग रहा है best लग रहा है बाद में इसका font change कर देंगे अभी फिलाल तो मुझे font याद भी नहीं हो font हमें यहाँ पर ऐसा ही मैंने उस कर लिया है ठीक है बाद में हम लोग इसको change कर लेंगे next अब बात करते हैं कि हमें यहाँ पर लगानी text field तो text field चले लगाते हैं simply हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर text field की coding करेंगे तो comment बहुत important है और हम variable लेंगे यहाँ पर text field तो मैं camel case यूज कर रहा हूँ text field और text field के लिए यूज करते हैं हम लोग entry python में और फिर आपको वही बताना है कि entry किस window में जाएगी तो हम कहेंगे हमारी main window में जाएगी और उसके बाद entry पर कुछ लिखना उकना नहीं है आप simply छोड़ दिए बट हाँ अपना font set कर दिए तो font is equal to font लिख दिए तो आपने यहाँ पर variable declare कर दिया था उसको यहाँ भी use कर लिया है और उसको यहाँ भी use कर लिया तो यह best है जब भी हमें font change करना होगा तो हम इसी का font change कर देंगे अपने आप चीजें बदल जाएंगे उसके बाद हम लोग क्या करेंगे text field को भी simply pack कर देंगे इतना आसाने coding करना तो अगर हम इसको pack कर देते हैं इसको भी हम side बता देते हैं इसको भी top पिले जाओ तो basically हमारा उस level my calculator के यह नीचे आजाएगा आप देख लिजे यह देखे simply यहाँ पे हम लोग इसको लिख पाएंगे अब हम लोग थोड़ा सा बीच में distance देना चाहते हैं तो simply यहाँ पे आएंगे और लिखेंगे pad y और y में 10 दे देंगे और उपर भी मैंने कहीं देखो इसमें भी दिया था 15 तो इसको भी 10 देते हैं जादा ही distance हो गया था और फिर हम खेप करके right click करेंगे देखेंगे हलका सा distance आ गया और यह perfect calculator हमारा ready है अब हम चाहते हैं कि भाई calculator कि हम right तरप से लिखना चाहते हैं आपका text जो होगा वो अब center से चलेगा देखें यहाँ पर फिर जो भी आप लिखोगे हो center पर लिख जाएगा तो perfect center ठीक है एक सीज़ मैं और करना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि हमारा देखें अगर मैं इसको बढ़ाता हूँ तो हम चाहते हैं कि हमारी जो field है वो यहां से लेकर यहां तक आया है मत्तब x में fill कर दें पूरी x की width ले ठीक है तो आप यहाँ पर padding में लिख दीजें यहाँ पर fill और fill करना आपको x में तो आप क्या होगा आपकी x axis पे सारी width उसकी fill होगी आप इसको बड़ा भी करेंगे तो यह fill करके रखेगा तो आप इसकी window को थोड़ा सा responsive भी हम बनाते चलेंगे अब आप काम करोगे तो perfect थोड़ा सा जगे भी दे सकते हो इस तरफ और इस तरफ तो simply आप pad y किये तो यहाँ एक और attribute लगा दो pad x is equal to और इसमें भी आप 10 दे दो तो x की तरफ से इधर से भी 10 आ गया और इधर से भी 10 आ गया perfect इतना calculator हमारा ready हो गया अब आप लोग को main बनानी है button और button बनाने के लिए concept मैं समझाओंगा कैसे मैं button बनाता हूँ वैसे ही आप button बनाओगे ठीक है देखते हैं तो हमारी अब बारी आ गई यहाँ पर button बनाने की तो buttons buttons create करेंगे और simply जो मैं documentation कर रहा हूँ यह सारी चीज़ें आपको मैं provide कर दूँगा और आप calculator best बनाना क्या कर ले जगा सीख ली जगा तो हम लोग क्या करेंगे सिंप्ली देखे आप आते हैं अपने पेंट पर तो हमारे तीन components ready हो चुके हैं यहाँ पर मैं आपको फिर से यहाँ पर दिखा देता हूँ पहला picture हो गया my calculator हो गया और यह हमारी हो गई text field text field मतलब जहां पर हम लोग अपने expression को लिक पाएंगे वहाली भी text field ready अब बात आती है button की तो button थोड़ा सा बनाना मुस्किल है ठीक है तो हम क्या करेंगे हम उस करेंगे एक frame का frame basically होता logical container that means यह हमारा frame है इसको हम अलग से बना लेंगे frame यह भी एक window होती है बड़ यह दिखती नहीं है यह दूसरे component को रख सकती that means इसके अंदर हम कई सारे buttons को रख सकते है आप एक, दो, तीन, चार ऐसे करके बहुत सारी buttons को रख सकते हैं और फिर हम लोग क्या कर सकते हैं अपना जो भी यह frame के अंदर होगा उस frame को उठाके इसके अंदर add कर सकते हैं तो यहां पर जबा जाएगी तो यह frame खुद तो दिखेंगा नहीं बट सारी buttons यहां पर दिखेंगी buttons यहां पर दिखेंगी तो चलिए हम लोग क्या करते हैं frame को pack करते हैं that means इसके नीचे frame लाते है text field के नीचे frame बना लेजिए तो frame बनाने के लिए आप उस करें frame class कौन से class frame class frame class frame किस में add करना है आपको अपनी window में add करना है और इसको आप दे दिजिए button button frame button frame और इसको pack कर दिजिए that means button frame को add कर दिजिए कहां पे अपने window के top पे तो simply आपको लिखना side is equal to top इसका मतलब अब मैं अगर program run करता हूँ तो यहाँ पे एक frame है लेकिन आपको दिखने रहा है क्योंकि frame जो होता है वो सिर्फ grouping करने के लिए होता है और इस invisible container दिखता नहीं है कभी भी अब लोग frame में buttons add करेंगे तो वो buttons यहाँ पे दिखेंगी देखना अगर मैं इस frame में button add करूँ button frame में चले button add करके दिखाते हैं मैं comment लिख देता हूँ adding button adding button और comment करने के लिए control slash क्लिक कर दे किस पे add करना है frame पे add करना है तो simply देखे आप बनाईए एक button छोटी सी btn1 यह पहली button थी और button बनाने के लिए आप उस करोगे class यहाँ पे window नहीं लिखोगे यह button add करने आपको frame में तो आप नहीं लिखोगे button frame बटन के उपर दिखाना क्या है text text इसमें हमें दिखाना है one और font भी आपने जो उपर declare किया है white font use करिए simply इस button को भी क्या कर दिए pack कर दिजिए या आप grid use कर सकते हो grid में भी बताता हूं बट फिलाल अभी क्या करते हैं हम लोग pack कर देते हैं और pack इसको भी side is equal to top मतलब उस frame के top पे pack करेंगे अब हम क्या करते हैं simply आपको project run करते हैं और दिखाते हैं यह देखें simply आपकी button यहाँ पर आ गई one तो है क्या इसके अंदर पहले आपका panel है उसके panel के अंदर आपकी buttons है जो की pack हुई तो panel पे हम लोग बहुत सारी buttons लगाएंगे चले देखते हैं तो अब अगर मैं बात करूं जैसे मालो मैं एक button और बना लेता हूं BT2 BTN2 तो simply मैं इसको select करूंगा Ctrl D दबाऊंगा एक button और आपकी बन जाएगी BTN2 तो हम यहाँ click करते हैं और यहाँ पर click करते हैं और यहाँ भी click करते हैं तो इन सारे text को क्या करते हैं 2 कर देते हैं अब भाई यह मैंने किया कैसे multiple cursor तो पहले यहाँ पर click कर लिजेगा फिर alt press करिएगा फिर click कर लिएगा यहाँ पर यहाँ भी तो सारे multiple cursor हो जाएगे आप उनको हटाईएगा और 2 कर दिजेगा Simply right click करिए grid में allow करूंगा अब grid क्या होता है basically मैं आपको paint to paint करता हूं बताता हूं grid basically यह देखो यह जो है उनको ऐसे नहीं लगाऊंगा panel का मतलब pack का मतलब होता है सबसे पहले मैं इसको हटाता हूं फिर आपको बताता हूं pack का मतलब होता है कि अगर एक component है divide कर सकते है let us suppose हमें 3 by 3 चाहिए तो हम 3 by 3 में इस frame को divide कर सकते है कुछ इस तरीके से 3 by 3 मतलब 3 row 3 column that means हमें 9 grid मिल जाएंगी यह होता है grid grid geometry grid geometry तो हम अपने frame पे apply करने जा रहे है grid geometry अब grid geometry अगर मैं apply करूंगा तो एक सिस मुझे धान रखने होगी कि जो यह वाला grid होगा वो होगा 0 row 0 column पे ठीक है फिर यह 0 row 1 column पे 0 row 2 column पे ठीक है इसे तरह यह हमारा हुआ 1 row 0 column फिर यह हमारा हुआ 1 row 1 column फिर यह वाला हमारा हुआ 1 row 2 column फिर यह हमारा हुआ 2 row 0 column 2 row 1 column फिर यह हो रहा 2 row 2 column ठीक है तो यह column से याद रखने है rows column याद रखने है क्योंकि अगर आप कोई button बनाते हो और grid 0 row 0 column में रखते हो तो वो button यहाँ आएगी बट दूसरी button बनाते हो उसमें आप row रखते हो 0 और column रखते हो 1 तो यहाँ आएगी बट अगर आप row 2 रख दिये column 2 रख दिये तो बटन यहाँ आजाई चले आप बताते हैं कैसे हम लोग को grid बनाना है इस बटन में हमें grid लगाना है तो pack नहीं लगाएंगे हम लगाएंगे grid और हमें row की help से row बताना है तो हम लगाएंगे 0 और column की help से हमें बताना है column that means हम लगाएंगे 0 तो यह 0 row 0 column मतलब यहाँ पर बटन आएगी अब run कर यह दिखिए ठीक है तो एक चीज़ इसको भी कर देते हैं इसको भी grid में कर देते हैं तो हम करते हैं grid और grid में हम लोग row कर देते हैं 0 और column कर देते हैं 1 ठीक है आप क्या करते हैं run करते हैं इसको run करते हैं हम लोग इसको तो simply देख पाएंगे देखे 0 0 0 पे जीरो वन पे, अगर जीरो टू पे करेंगे, तो इसके बगल में आएगी, और अगर कोई नहीं बटम ना आते हैं, तो अगर हम वन जीरो पे कर दें, तो यहाँ जाएगी, तो यह बेसिकली हम यही वाला grid बना रहे हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली हम लोग थोड़ा programming logic यूज करेंगे, अगर आप programming logic ही नहीं यूज करोगे, तो फिर programmer किस बात क्यों भाई, आप बार-बार बटन hardcoded कर रहे हो, hardcoded कर रहे हो, उसको थोड़ा सा अच्छा बनाने के लिए programming logic यूज करना पड़ेगा, जिससे आपकी coding कम हो जाएग, तो मैं क्या करूँगा, मैं एक loop चलाओंगा, simply कहा से कहा तक, मैं एक से लेके, और दो, तीन, और ऐसे करके, मैं नौ तक loop चला दूँगा, ठीक है, एक नौ से नौ तक loop चला दूँगा, और simply करना क्या है, अच्छा, एक loop नहीं हमें दो loop चलाना पड़ेगा, देखे इस तरीक से, row column के लिए, जैसे य यह 0, 1, 2, मतलब 0 से लेके, 2 तक loop चलाएंगे, तो simply मैं आपको समझा रहा हूँ, कैसे करना है, यह दोनों बटन को आप हटा देजे, simply देखे, और एक loop चलाए, 0 से लेके, 3 तक, तो आप लगाए, 4, I in range, 0, 3, अब यह जो loop है, यह 0 से लेके, कहा तक चलेगा, भाई, 0 से ल 1, 2, but row का loop है, that means, यह पहली row, दूसरी row, तीसरी row, मतलब इस तरह से चल रहा है, लो का loop, अब इसके अंदर हर एक row के लिए, मतलब हर एक, इसके लिए, हर एक, मैं आपको बताता हूँ, हर एक इस चीज के लिए, पहले लेक के लिए, तीन कॉलम चाहिए, एक, दो, तीन, त पहला रोगा तो 1 2 3 फिर दूसरा रोगा तो 1 2 3 तीसरा रोगा तो 1 2 3 ठीक है और simply मैं क्या करूंगा इसके अंदर मैं बटन बनाओंगा तो मैं लिखूंगा बटन बनाने का मजआ ही कुछ ऑ रहा है तो हम बर बता देंगे कि यह बटन हो की वह जाएगी या不िया प्रेइम में टेक्स्ट में मैं क्या दहुँँँगा सिंप्ली टेक्स में अगर आप देतोंगे सिंप्ली दिएओ अगर आप देतोंगे यहां वी और फिर उसके उसके बाद ध्यां से देखो, बी देने के बाद मैं क्या करूंगा, इस btn.grid लगा दूँगा, और grid में देखों, grid में दूँगा, row, row मतलब i, i मतलब सबसे पहले बार में i 0 होगा, तो 0 थो में, और 3 बटन 0 थो पर लगें, पहले बार में i 0 होगा, तो 0 0 0 0 0 0, ठीक है, 3 ब बटन्स दिख गई है, अगर मैं इन बटन्स को थोड़ा font भी set कर दूँ तो font का मलतब देखे, मैं क्या करता हूँ यहाँ पर font equal to font, ठीक है, अब अगर आप right click करो, तो यह जो matrix था, उसने क्या किया, matrix की तरह buttons बना दी हैं, बट सारे button में B भी दिख रहा है, क्योंकि मैंने क्या किया, यहाँ पर B लिख दिया, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर dynamic text लाने के लिए, यहाँ पर मैं एक variable ले लूँगा, temp is equal to, temp को start करूँगा 1 से, और simply देखे, मैं यहाँ पर use करूँगा 1, क्यो बढ़ा दोँगा, temp is equal to, temp plus 1, तो हर बाद, जितनी बार loop जाएगा, हर बार बढ़ जाएगा, और I click करूँगा, simply run कर दूँगा, आप देखोगे, 9 button बन गेवे, तो अगर आप थोड़ा सा दिमाग ही उस करोगे, तो आपको जादी coding नहीं करनी है, आपको कम coding करनी है, बट अगर आप दिमाग नहीं उस कर पाओगे, तो फिर आप 9 button आप बनाते बैट करके, मैंने simply एक matrix बनाई है, जिसमें 3 row का loop चलाया है, फिर उसके अंदर 0 से लेके 3 columns चलाया है, तो हर एक row के लिए 3 column चल रहा है, और उसी में button बनाता गया, उसको add करता गया, और II को plus clear अब थ सकता है कि button यहाँ पर देखे perfect बनी है, आप क्या कर सकते हो, आगे पीछे हलका सा जगे दे सकते हो, that means आप padding X, padding Y specify कर सकते हो, तो यहाँ पर देखो padding X, pad X is equal to hulka सा, hulka मतलब आप यहाँ पर 5 देदीजिए, और pad Y भी 5 देदीए, तो शारी button के अंदर, देखे हलका सा, सा महसूस हो रहा है, आया सब को सब्समें, अब आप क्या कर सकते हो, यह loop मैंने इसे लगाया, क्योंकि एक से लिके 9 तक जितने भी button थी, वो एक pattern में दिख रही थी, किसमें दिख रही थी वो एक pattern में दिख रही थी, इसलिए मैंने एक से 9 तक loop चला दिया, हमारा काम हो गय अब अगर आप एक से 9 तक loop चला देते हैं, तो फिर यह matrix नहीं print पाती, मैंने simply क्या किया था, तीन rolls के loop चला यह थे, 1, 2, 3, i बाला, फिर j का loop चला था, that means column का, हर एक i के लिए, that means i1 के लिए, 1, 2, 3 column, फिर i यहा पे जब दूसरे रो पे जाएगा, तो फिर 3 column, 1, 2, 3, फि यह चीज़ जिसको python core आती होगा, उसको समझ में आ रहा होगा, कि भाया, यह जो है, वो 3 included नहीं होता, that means, आपको 0, 3 loop, 3 बार loop चलाना है, तो 0 से लेके 3 तक चलना होगा, that means 0 से लेके 2 तक आपको यहाँ पे एक जाधा देना होता, तो अगर मैंने यह 3 दिया, तो आपको 0 स समझ में आओगा, यह buttons जो मैंने बनाई, यह भी समझ में आ, buttons को थोड़ा सा अच्छे से design करने के लिए, आप यहाँ पे, आप border यूज कर सकते हो, border कैसे यूज कर सकते हैं, यह मैं बताता हूँ आपको, सबसे बटन का type change कर सकते हैं, बटन का type change करने के लिए, मैं आपको ए यह थोड़ा सा मेरा system slow है, तो देखे धहां से, हम लोग क्या use कर सकते हैं, यह पे relief कर सकते हैं, और relief की बहुत सारी values दे सकते हैं, relief में अगर हम group देंगे, तो कुछ इस तरह से बन जाएगा, solid देंगे, कुछ इस तरह से बन जाएगा, ridge देंगे, तो कुछ इस तरह से बन ज group, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले देखे, ridge तो default होता ही होता, ridge, अगर आपको देखे, ridge करना है, तो आप simply क्या करिए, जाए यहाँ पे, और button पे जहाँ width है, यहाँ पे comma लगाईए, और लिखे, relief, तो मैं एक बार देख लेता हूँ, गलत मत करिएगा, दर IDGE, simply, अब आप क्या करिए, right click करें, run करें, आपको दिख जाएगा, देखे, perfect, यहाँ पे देखे, आपकी सारी button एकदम बहुत ही अच्छी दिख रही है, तो आप ऐसे करके क्या कर सकते हो, calculator को design कर सकते हो, तो अगर आप, ridge, मैं तो ridge use करूँगा, क्योंकि मुझे button सारी perfect ल sunken, sunken, ठीक है, अब आप, right click करो, और इसको run कर दो, देखे, sunken कुछ ऐसी buttons होंगी, ठीक है, और आप देख सकते हो, कि यह solid किस तरह होंगी, तो आप यहाँ पे, solid use कर सकते हो, अलग-अलग तरह की button बना सकते हो, बठा, आप ऐसा बनाओ, यह देखे, ठीक है, बठाप ऐसा बनाओ, कि भाई, लोगों को भी अच्छा लगे, और आप भी use करो अपना calculator, तो best लगे, otherwise फिर उसका मतलब भी नहीं जाएगा calculator का, जब आप खुदी अपना calculator नहीं use करोगे, लोग क्या करते है, सीखने के लिए काम करते है, ठीक है, सीखना बहुत अच्छी बात है, लेकि करेंगे, that means, आप उसी इसाप से coding भी करोगे, उसी इसाप से अपना दिमाग भी चलाओगे, कि भाई, क्या कैसा रखा जाए, जिससे वो थोड़ा सा अच्छा रहे, user friendly रहे, उसका जो, मतलब, इवदाई हो बढ़िया रहे, ठीक है, तो हम लोग तो relief में हम लोग use करेंगे अपना यही वाला value, risk वाला, ठीक है, तो risk वाला मुझे अच्छा लगता है, तो मैं risk वाला use करूँगा, आपको जो भी अच्छा लगएगा, और अगर यह distance जो है, वो ज़्यादा लग रहे है, तो आप distance pad x और pad y को हलका सा कम कर दिए, तीन, तीन कर दिजे, आपके में है, परफेक्ट, ठीक है, तो अगर यह कम किया है, तो हम लोग को यह भी शायद कम करना पड़ेगा, हलका, इतना कर देंगे, या भी इधर हम कुछ buttons लगा देंगे, तो यह सही हो जाएगा, अब हम क्या करते हैं, चलिए, तीन button और बनाते हैं, तो तीन button कौन बनाने जा रहा कौन सी बनाने जा रहा हूँ, मैं यहाँ पर यूज करने जा रहा हूँ, button dot, नहीं, zero, फिर dot, फिर equal to, zero dot equal to, तो अब बाकी button pattern में नहीं है, तो आप simply for के बाहर आजाए, और button बनाए, for के बाहर आजाए, पहले button बनाए, zero btn, और zero btn में simply कर करिए, यह सारा text copy कर दीजे, बटन आपने तो अलड़ी बनाया, तो यह सारा ही text आप copy कर दीजे, इतना, ठीक है, इतना text copy कर दीजे, और simply इसके जिए पेस्ट कर दीजे, और यहाँ पर यूज कर दीजे, zero button, zero btn, और यहाँ भी आप simply उसकर दीजे, zero btn, ठीक है, zero, zero btn, और आप text में, क्योंकि यह zero है, तो आपको zero दिखाना है, तो simply करें, यहाँ पे zero लिख दीजे, और right click करें, रन करें, अच्छा, row column भी आपको ध्यान देना है, तो जो हमारा row होगा, वो simply क्या हो सकता है, देखे, zero, one, two, three, तो मैं three row दे दूँँगा, और zero column दे दूँगा, तो अभी मैं थोड़ा सा आपको दिखा दूँगा, थोड़ा सा, जब इसको चलाएंगे, तो आपको पता चल जाएगा, देखे, three का मतब होता, zero row, one row, two row, three row, और zero column, तो three zero यहाँ पे होगा, that means हमारी button यहाँ पे आएगी, ठीक है, अब जो मैं next button लाँगा, उसमें three row second column द dot लगा देंगे, simply, और column important है, इसको हम one कर देंगे, और फिर right-click करेंगे, और simply क्या कर देंगे, run कर दें, तो कुछ गलत हो गया है, यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे भी हमें क्या करना होगा, dot करना होगा, आप right-click करते हैं, run करते हैं, तो simply आप देख पाऊगे, zero button भी आगई, dot button भी आगई, हमारी, next हम क्या करते हैं, यहाँ पे equal to button आते हैं, तो equal to button बनाने के लिए भी आप थोड़ा सा ध्यान दोगे, और button के बनाने के बीच में भी आप क्या करोगे, space देतर होगे, जिससे आपको confusion ना हो, ठीक है, इसको भी आप control D कर लिजए, और इस पे दबाईए, अल्ट दबाके यहाँ पे भी क्लिक कर दीजिए, और यहाँ पे लिख दीजिए, equal button, equal button, ठीक है, और यहाँ पे आप equal to का button symbol लगा दिए, और यहाँ पे column change करना मत भूलिएगा, ठीक है, column के हिसाब से क्या हो रहा है, आपको adjustment हो रहा है, दीखिए, perfect calculator बन गया, best, इसको आप क्या कर सकते हो, मुझे तो यह calculator बहुत ही अच्छा लग रहा है, अब भी इसको और भी improve कर सकते हो, इसमें color लगा सकते हो, तो हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा color लगा के, चेक कर सकते हैं blue color लगा सकते हैं click करने पर या अपना कोई orange color लगा सकते हैं, चले एक बार लगाते हैं देखते हैं, यहां पर मैं क्या करता हूँ पहले सारी buttons में इन सारी buttons में लगाओंगा तो कुछ attributes उचेँज करूगा देखेगा, मैं यहां पर yue डूँगा active active background ठीक है active background और दूँगा यहां पर orange ठीक है active background का मतलब है जब आप click करोगे उस समय बेटन का background ये देखे active background ठीक है और जब मैं click कर रहा हूं तो देखे button का color तो black रह रहा है तो इसको भी मैं white करूँगा देखेगा button का color भी बदलने के लिए आपको active for ground लिखना पड़ेगा तो कॉमा लगाई यहां लिखे active for ground और यहां पर आप इसको white कर दिये simply और आप इसको run करिए तो आप देखे जब आप click करोगे तो देखे text white हो गया that means for ground white हो गया और background orange हो गया perfect ठीक है इन तीनों बटन पर भी कर देते हैं तो simply मैं क्या कर रहा हूं जैसा मैं कर रहा हूं ऐसा ही आप करिए ठीक है सम में सारी बटन में last जो attribute लगा है relief लगा है तो इसके बगल में आप click करिए alt दबा के इसके बगल में हैं alt दबा के इसके बगल में और लगा यसा कॉमा और लिखे active background and active background equal to औरसम में orange लिख दीजे orange और फिर लगा है कॉमा और लिखे active for ground equal to white वाइट simply आप क्या करीए सेइब कर दीजे और right click करें, run करें तीनो button में भी देखे background लगे, perfect ठीक है, अब मैं 4 option और बनाने जा रहा हूँ, plus, minus divide, multiply, या plus, minus multiply, divide, that means 4 button और बनाने जा रहा हूँ, और जो plus वाली button होगी, उसकी position होगी 0 row होगी उसकी, लेकिन 1, 0, 1, 2, 3 column होगा, ठीक है, 0, 3 पे होगी तो इसी जाद देखेगा, तो आप equal button पे control D कर दिजिए, और थोड़ा सा space देद दिजिए, और simply देखे क्या करिए, आप यहाँ पे click करिए, alt दबा कर यहाँ पे click करिए, और इस पे नाम देजिए, plus btn, plus btn, that means यह plus button है, और यहाँ पे आप plus दिखाईए, ठीक है, और यहाँ पे देखे, यह 0 row में होगी, और यह कहाँ पे होगी भाई, यह 3 column पे होगी, तो आप simply right click करिए, run करिए, देखे, plus यहाँ पे आगए, किस column पे कर दिया, 1 रूपे कर दिया था, तो फिलाल तो इसको हम 0 रूपे कर देते हैं, और column 0, 1, 2, 3, ठीक है, तो column इसका क्या कर देते हैं, 3 कर देते हैं, और आप क्या करते हैं, right click करते हैं, run करते हैं, तो देखे, button यहाँ पे आ गई है हमारी, थोड़ा सा मैं इसका वो बढ़ा करऊंगा भी, क्या इसकी width बढ़ा करऊंगा, तो हमारा यह perfect calculator हो जाएगा, यह सब की width भी हलका हलका छोड़ा कर सकता हूँ, बट मैं क्या करऊंगा सब की width हलका हलका, मालब इसकी main window की अपनी width क्या करेंगा, हलका बड़ा कर देंगे ठीक है तो हमारा window से हो जाएगा उसके बाद हम लोग क्या करते हैं हम लोग एक और बिटन आते हैं वैसे टीन बटन बना नहीं है तो हम लोग पहले plus button हो गया और यहां पर भी आप click करके इसको क्या कर दिये minus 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 btn तो minus btn हो जाएगा और यहां भी आप दिखा दिए माइनस और कॉलम बहुत इंपॉर्टन रहे थर्ड कॉलम तो सी में बट रो आप एक नीचे करतीजे तो यह प्लस के नीचे आएगा देखे प्लस के नीचे आएगा और इसकी विर्थ हम लोग क्या कर देंगे अभी बढ़ा देंगे तो परफेक्ट देएगा नेक्स बनाते है मल्टिप्लाइ तो फिर से हम इसको सलेक्ट कर लेंगे और दबाएंगे कंट्रूल डी और हम लोग यहां पर क्लिक करेंगे औल्ट दबा के यहां भी क्लिक कर देंगे और यहां पर लिख देंगे यह है multi, multi button, multi button भाई, multi button ठीक है और यहां पर हम लोग क्या देंगे X लिख देंगे, X यां आप into भी लिख सकते हो, आपके मरदी बट एक्स ज्यादा perfect लेगा तो हम X लिख देंगे बाद में इसको कैसा handle करना है सारी जी हम लोग सीख लेंगे ठीक है और column एक और हम लोग बढ़ा देंगे column sorry row बढ़ा देंगे column ने क्योंकि नीचे लाना है तो हम लोग row दो कर देंगे उसके बाद हम divide button बना देंगे तो फिर से control डी करेंगे और यहाँ पे click करेंगे अल्ट तबा के यहाँ क्लिक कर देंगे उसका नाम देंगे divide divide btn ठीक है और यहाँ पर हम लिख देंगे divide उसके बाद एक column एक row और बढ़ा देंगे that means वह नीचे आ जाएगा और राइट क्लिक करेंगे इसको simply हम लोग क्या कर देंगे run कर देंगे तो बटन तो सारी बन गए बस हम लोग करते हैं width हलका बड़ी कर देते हैं और यह calculator परफेक्ट बन गया एक बार हम यह distance हटा के भी देखते हैं जो यह padding है इसको हटा देंगे तब भी सखही लगेगा एक बार मैं आपको दिखाता हूं जो padding सब में दी हुई यह तो पहले तो padding हम लोग यहां से हटाते हैं पैडिंग पहले यहां से हटाते हैं देखतें कैसा लग रहा है भई पैडिंग ठीक है तो एक बार पैडिंग इन सबसे भी पैडिंग हटा देते हैं देखते हैं पैडिंग हटाने के बाद ज्यादा अच्छा लग रहेगा ठीक है तो पैडिंग यहां से भी हटा दीजिए पैडिंग यहां से भी हटा दीजिए और पैडिंग यहां से भी हटा दीजिये. सारी बटन से आप Padding एक गश 걸 के ख़आ दीजिये. ठीक है? तो ये काम आप आराम से वीडियो को ठीक है. ओर भी अच्छा लग रहा है किeking Padding मैंने उच्छा लग रहा हलका सा अपनी Main Window की width क्या करदेते है? में विंडो की width थोड़ा सा बड़ी कर देते हैं तो आते हैं उपर में विंडो की जहां पर मैंने width decide किया था 450 इसको 460 करके देखते हैं ठीक है run करते हैं और हलका सा बड़ा कर देते हैं 465 ठीक है 465 परफेक्ट लाग रहे है तो आघर आप चाहिए अगर आपको हलका सा पैड़ देदिए देखे है रसन के बटन में बैडंग X10 दे दिया हुआ है और आप Risk में भी पैडिंग X10 दे दिए पैड X10 दे दिजिए तो आपका पर्फेक्ट डिजाइनिंग होगा भाई देखे रन करिए simply देखे हलका सा width और हम बढ़ा देते हैं इसकी तो इतना कर देते हैं तो लगेगा इतना ओधार इतना कर देंगे तो और परफेक्ट लगेगा तो इतना हम happy noon चीज 90 भी काम नहीं हो रहा है आपको I think करना होगा लगभग 510 पांसो दस रिफ्रेस्ट करिए परफिक्ट ठीक है तो आपके सारे बटन यहां बन गए है अब हमके हमको basically काम करना है और भी आप कोई बटन बनाना चाहरे हो तो यहां पर बना सकते हो आपकी मरजी है कैसा आपको काम करना है बट फिलाल हमारा basic operations की mostly बटन बन चुकी है अब mode order की बटन बनाना तो यहां पर आप बना सकते हो लेकिन हम लोग क्या करेंगे पहले इतने को working करके देखेंगे उसके बाद हम लोग scientific calculator भी इसी मेड करेंगे हम यहां पे menu बनाएंगे mode का mode पे click करने पे normal mode चूज कर साइंटिफिक पर यहां पर हम लोग options दे देंगे sin theta, cos theta, tan theta, square root, power यह सारी चीज़े options दे देंगे ठीक है फ्रेंट्स तो अगर आप चाहते हो तो इसकी height हलका सा छोटी भी कर सकते हो आपकी मर्जी या अगर आप एक row और लगा दो तो मुझे लगता ज्यादा बेटर लगे और इसको बना दीजिए clear button तो simply यहां पर जाईए और लिखे clear btn ठीक है और यहां पर आप लिख दीजिए ऐसे backspace वाला symbol हलका लगा दीए ऐसे जिसका मतलब एक एक clear होगा और इसका column जहां से देखे 3 by 3 है that means हम row 4 कर देंगे column 0 कर देंगे और अभी मैं आपको एक trick और बत to get back कर पाएंगे that means है कर के देंगे हम यहां से delete कर पाएंगे बढ़ हम चाते हैं कि यह बन ब् commitment back वाली ओ यहां से लेके यहां तक आया लाइए that means यह दो kolum occupy करें एक नहीं किते 2 kolum occupy करें तो आप इसको ऐसा बना सकते हो कि 2 kolum occupy करें कैसे आप यहाँ पर 2 kolum के लिए आप लगा दिए हैं call span तो call span और यहाँ to लिख दीजे तो अब यह 2 kolum occupy करेगा दीखें रैट लिख करेए इसको run कर दीजिए call column span पूरा लिखना होगा ठीक है तो हम लिख देंगे column span और आप क्या करेए right click करेए इसको run करेए तो देखें दो kolum occupy कर रहा है इसकी width भी बढ़ा देंगे तो by default इसकी width जो थी वो 5 थी इसकी width दो kolum मतलब इसकी width just double हो जाएगी right click करेए simply run करेए देखे perfect हलका सा width और बढ़ा देते हैं इसकी width कर देते हैं 12 right click करेए run करेए simply या 12 बहुत ही जादा हो गई इसकी width कर देते हैं 11 right click करेए simply अपने program को run करेए perfect आप देख सकते हो यहाँ पर इत्ती बढ़िया button बनके ready हो गई है अब हम एक button और बनाते हैं जिसमें all clear all clear या shutdown की button बना सकते हैं तो all clear की button बना देते हैं simply इसको फिर से control copy कर लेए और यहाँ पर आप लिखे all clear क्या लिखते है all clear तो all clear आप का ml के इसमें ही लिखे जैसे आप यूज करते थे all clear btn और आप यहाँ पर लिख दिजिए ac for all clear ac for all clear और simply यहाँ पर आपको adjustment करना है तो दो columns तो अलड़ी यह button ले चुकी है that means आपको यहाँ देना है 01 हो चुका 2 और row तो 40 रहेगा right click करके एक बाद चेक कर लेते हैं perfect all clear अब आपकी का जगह ले लिया क्योंकि मैंने इसका भी वह विर्थ specify किया था 11 और इसको 10 10 करके देखते हैं maybe set perfect आएगा क्योंकि 5 5 बाकि सबकी यह दो-दो column ले यह that means 10 10 है तो आप adjust के लिए यहाँ थोड़ा सा कुछ गडबड हो रहा है 10.5 देखने चलेगा क्या 5 और यहाँ 10.5 ठीक है राइट क्लिक करते हैं simply run करते हैं तो point की values नहीं चलेंगी तो इस चीज़ का आप देहां रखेगा एक को 11 कर देते हैं एक को 10 करके try करते हैं ठीक है राइट क्लिक करिए run करिए तो इतना तो perfect हम लोग ने बनाया है बड़े screen पे भी perfect देखेगा आपका calculator और छोटे screen पे भी आपका calculator परफेक्ट देखेगा तो फिर भी मुझे यह चीज़े अभी भी बढ़िया नहीं लग रहे हैं इसको भी 11 कर दीजिए तो बढ़िया लगे गए राइट क्लिक करें रन करें अब बाकी comparison में आपका calculator best लग रहा है ठीक है क्लिक करना पर हो रहा है जो अब इसका working कर लेते हैं और इस वीडियो में हम लोग अपने normal calculator नॉर्मल मोड वाले calculator को हम लोग complete कर लेते हैं कैसे काम करना यह सारी चीज़े देख लेते हैं ठीक है अगले नेक्स वीडियो में हम लोग क्या करेंगे अपने scientific calculator को भी design करके देखेंगे चले हम लोग क्या करते हैं इसकी working करते हैं तो इसकी working करने के लिए simply क्या करेंगे हम लोग binding सीखना पड़ेगा तो हम लोग इस बटन को क्लिक करने पर कुछ काम करना चाहरें तो सबसे पहले मैं एक से लिके 9 तक buttons को bind करना आपको सिखा हूँगा ठीक है कैसे करते हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे function बना लेंगे bind करने के लिए ठीक है तो function बनाएंगे कहां का बाई function बनाएंगे यहां पर देखे सम functions मैं लिख दूँँगा important functions ठीक है और functions में सबसे पहले बनाएंगे def और इसका नाम देंगे click btn function ठीक है इसका बटन क्लिक करने पर यह function चलेगा और इसमें simply लिख देंगे print button clicked बटन क्लिक और simply यहां से देखे एक variable आप यहां ले लेंगे event ठीक है अब करने का जा रहा हूँ इस function को मैं call करने जा रहा हूँ जैसे इस इन सारी बटन को आप click करो एक से लेके 9 तक ठीक है तो आप क्या करो plus करने के साथ ही साथ आप बटन पर एक function का अल करो bind bind मतलब होता जोड़ना तो हम इन सारी बटन को जोड़ने जा रहे है अपने इस function के साथ bind इस function के साथ तो bind मतलब attach करने जा रहे है ठीक है तो button bind कर देंगे लेकिन bind करने का मतलब होता है कब यह function चलेगा तो आप यहां लिखो के button-1 button-1 का मतलब होता simply mouse के left click पे और अगर right click होता mouse का तो यहां पे button-2 दे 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 ठीक है और अपने function का यहां पे नाम दे दो click button function और function को call नहीं करना अगर function को call करना होता तो आप ऐसे लिखते बट simply आपको reference देना है तो आपको यहां पर यह bracket लगाने की जरूत नहीं होगी simply आप बस reference दे दी जैसे यह आप इतना काम कर लोगे ना तो अब पर का जा रहा है सबसे बढ़िया एक से लेकर नौ तक बटन एक ही बार में बाइंड होगी क्योंकि हम लोग ने उस किया था loop फॉलूप यूज किया था ठीक है लेकिन अभी यह सारी बटन बची हुई है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ बची हुई है तो हम लो कर रहा है python का interpreter button को click करने पे एक event का object बना रहा है event का object बना रहा है और उस function that means click button function पे वही object पास कर दे रहा है, object मतलब collection of information, इसके अंदर वो सारी चीज़े हैं, जहां से आपका event generate हो रहा है, that means, जिस button पे click होगा, वो button भी इसी के अंदर होगी, तो हम button को fetch कर सकते हैं, इस event.widget से, जैसे आपने click, यह event.widget लिखा और btn लिखा या b लिखा, तो इस b में वही button आ जाएगी, जो button आपने होँआ पे click किया, that means, अगर हम यहां पे 3 click करेंगे, तो उस b में 3 गया होगा, यह वाली button गया होगी, 6 पे click किया होगा, 6 वाला गया ह होगा, इसको verify कैसे करेंगे, जहां से देखिए, अगर मैं यहां पे text निकालता हूँ, text is equal to, और btn या b of text, ठीक है, तो करेगा क्या, b का text print कर देते हैं, हम लोग की b मलब कौन सी button यहां पे आई है, simply, देखिए, b का text का मतलब हुआ, b of text, मतलब b के उपर जो text लिखा है, वो हम यहां पे इसमें निकाल देंगे, और free screen को print कर देंगे, अब आपको पता चल जाएगा, इस b में a क्या रहा है, देखिए, run करिए, simply, देखिए, अगर मैं यहां पे one click करता हूँ, तो देखिए, उस text में one आया, और one आया, इसका मतलब उस b में, इस वाले b में क्या आ दूँगा, देखिए, कैसे set करेंगे, print करने के साथ ही साथ, मैं क्या करूँगा, देखिए, मैं अपने text field dot insert, और insert में लिखूँगा, zeroth character पर मुझे insert करना है, text, देखिए, text, होगा क्या, होगा क्या, देखिए, right click करिए, run करिए, run in the sense, देखिए, one के आपने one आ गया, two आ 6 क्लिक करूँगा, तो इस side हो रहा, बट मुझे this side add करना है, तो simply मैं 0 पर नहीं add करूँगा, मैं यहाँ पर इसको end में add करूँगा, अपने text field के end में देखिएगा, अब क्या होगा, जब आप one click करोगे, तो इस text में one जाएगा, और वो इसके one पर आ जाएगा, फिर जब आपके end में add करेगा, that means इस तरह add करेगा, देखिए simply, तो आपका काम इतना तो हो गया, एक ही बार में 9 बटन का काम हम लोग भाई साथ में कर रहे हैं, मज़ा ही आगा, इस से बढ़िया क्या होगा, ठीक है, मतलब आप एक ही बार में, एक से लेके 9 की बटन की सारी coding एक ही copy कर लेते हैं, और एक एक करके सारी buttons को यहाँ पर bind कर देते हैं, तो मैं यहाँ पर comment करके लिख दूँगा, binding, binding all buttons, अब binding all buttons का मतलब है, सबसे पहले मैं उठाओंगा, plus button, copy कर लो, copy कर लो, plus, minus के लिए, plus के लिए, minus के लिए, multiply, divide, ठीक है, चार बटन को हमें यहाँ पर कर द उसके बाद, multiply button, और उसके बाद, एक ही function को सारी button पर call करा दे रहा है, ठीक है, उसके बाद, divide button, और चार और तीन और ले लेंगे, 1, 2, 3, 1 हो जाएगा, 0 button, 1 हो जाएगा, हमारा dot button, 1 हो जाएगा, हमारा equal button, equal button, ठीक है, इसका मतलब सारी button को हमने bind कर दिया, अब अगर मैं run करता हूँ, तो simply देखो, 3 plus 6, perfect, ठीक है, और अगर आप कुछ भी लिखोगे, divided by 9, ठीक है, perfect, लेकिन equal भी चल रहा है, dot भी चल रहा है, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, अब थोड़ा सा हम लोग काम करते हैं, हम लोग equal पे दूसरा काम करते हैं, और हम लोग देखे, इन 3 plus 6 लिखूँ, और equal जैसे क्लिक करो, हमारा यहां पर answer आजाए, तो देखे, सारा function यहीं पर call हो रहा है, कौन सा, यह वाला function call हो रहा है, यह वाला, तो हम लोग insert अभी नहीं करेंगे, देखे, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग चेक कर लेंगे, अगर, जो text है, वो कहीं value fetch करेंगे, देखे, अगर equal होगा, तो हम लोग क्या करेंगे, अपने text field की value fetch करेंगे, let us have, आपने equal दबाया, तो हम इसमें क्या लिखा हुआ है, 3 plus 9, इसको पहले fetch करेंगे, expression field में क्या exist कर रहा है, ठीक है, तो हम लोग fetch करने के लिए, देखे, simply लिखेंगे क्या यहां पर हम लोग लिखेंगे, ex, ex मतलब expression, आपके field, text field dot get, जैसे आप get call करोगे, वो expression देदेगा, और हम लोग इस expression को देदेंगे, eval को ex, ठीक है, और eval क्या करेगा, हमको expression solve करके answer देगा, simply, अगर यह answer देदेगा, तो हम लोग उठा के, अपने text field में यही answer को क्या कर देंगे, insert कर इस फ़ले delete करेंगे, जो लिखा होगा, तो delete करने के लिए आप लिखो यहाँ पर, text field dot delete, ठीक है, और delete कर देंगे, 0 से लेके, end तक सब कुछ, उसके बाद हम लोग लिखेंगे, text field dot insert, insert करेंगे, हम लोग 0 पर अपना answer, ठीक है, तो text area का सब कुछ delete हो जाएगा, insert हो जाएग function का, equal click करने के बाद सारा कुछ और काम हो, क्योंकि equal वाला तो सारा काम हो गया, अब नीचे यह मुझे नहीं चलाना है, अगर नहीं चलाना तो मैं यहीं से return कर दोंगा, that means यह function यहीं से वापस चला जाएगा, नीचे का कुछ नहीं काम करेगा, अगर simply save right click करके run करते हैं, save करके run करते हैं, तो देखेगा, 6 plus 3 और equal to 9, perfect, और फिर मैं plus 8 करता हूँ, equal to 17, और अगर मैं minus करता हूँ, 8 तो simply, देखे, 9, अगर मैं इस पे multiply करता हूँ, 9, error आएगी, क्योंकि यह multiply का मदब होता है, x यहाँ पे, तो देखेगा, इसको भी हम लोग verify करते हैं, देखेगा, कैसे, यहाँ पे आप चेक के लिजे कि कहीं आपने multiply वाला बटन तो नहीं दबाया, x वाला बटन तो नहीं दबाया, तो आप देखे, लिखे, text is equal to, कहीं भाया, x तो नहीं आ गया, अगर x आ गया, that means उसने multiply दबाया, और इस case में मैं अपने text field पे insert करूँगा, देखे, insert क करूँगा, end पे, x नहीं, इस बाट में insert कर दूँगा, into, तो दबायागा, वो insert, but actually insert होगा into, देखे, x दबायागा, लेकिन insert होगा, हमारा into देखेगा, पर यह देखे, ठीक है, तो इसका मतलब, अगर 9 into 9 करेगा, तो 81, 681, मतलब ऐसे करके, सारा operations perform कर देगे, ठीक है, तो point में भी operation हो जाएगा, देखे, perfect, कोई issue नहीं है, काम होगा, देखे, अगर expression मान लिए गलत हो गया, तो equal का answer गलत आ जाएगा, तो simply इस चीज़ से बचने के लिए, मैं क्या करूँगा, यहां लगा दूँगा, try, और हर चीज़ के, देखे, यहां पे, इसको मैं कर लगा, try के अंदर, देखे, क्या कर दूँगा, इसको try के अंदर, और यहां पे लगा देंगे, हम लोग, accept, और accept में लिख देंगे, exception as e, और e, और यहां पे लिख देंगे, simply print कर देंगे, error, कि भईया, error आ रही है, error आ रही है, कौन सी error आ रही है, इसको प्रिंट करने के ल तो यूजर को दिखाने के लिए हम यूज कर लेंगे message box तो आ जाएंगे उपर और यहां पर लिखेंगे from tk enter.messagebox import all ठीक है और message एक error दिखाएंगे तो error दिखाने के लिए simply आप लिखे so error और यहां पर टाइटल लिखेगा टाइटल में error और इसमें लिख दीजिए कौन सा error आ रहा है ठीक है तो अगर आपने expression गलत दे दिया तो दीखे का क्या गाम होगा जैसे माले यह आपने plus लिखा three six लिखा multiply लिखा यह expression गलत है equal दबाओगे या आप कोई भी गलत expression दो दोगे तो यहां पर दीखे invalid syntax अगर वह expression नहीं solve कर पाएगा तो equal दबाने पर अबेस बात exception आ जाएगी और अगर exception आ जाएगी तो exception पर हम लोगों है तो यह perfect था हमारा काम यहां पर हो जाएगा अब बात करते हैं देखें हमारा सारा काम हो गया 9 divided by 9 0 सब कुछ हो गया that means यह 9 बटन हो गई यह सारे operations हो गए 0 that means अगर मैं इसको clear करता हूँ तो 0 भी लिखता हूँ 0 अला भी काम करेगा हमारा सबको सही चल रहा है अब हमें नॉर्मल मोड में यह दोनों बटन्स पर काम करना है तो सबसे पहले all clear वारी बटन पर काम कर लेते हैं तो हम लोग all clear वाली बटन के लिए अलग function भालेंगे तो क्योंकि इस function में अलड़ी इत्ता जादा हो गया तो हम लोग यहां पर एक function order clear करते है def all underscore clear ठीक है def all underscore clear और simply मैं यहां पर लिख दूँँगा def all underscore clear का मतब सब कुछ हटाना है तो मैं लिखोंगा text field.delete 0 से लेके end तक वैया सब उड़ा दो और सब यह उड़ा देगा ठीक है यह function कॉल कब होगा आपके किस बटन पर all clear बटन पर तो simply आप अलग से नहीं bind करना तो यहां भी आप command use करके इसको bind कर सकते हो all clear ठीक है यहां भी आपको function का reference देना होता है अब आप simply run करोगे और अगर आप कुछ भी लिखोगे देखे all clear कर दोगे तो सब कुछ हटा देगा है perfect ठीक है तो आपका calculator mostly normal mode अलग calculator ready है अब एक single single digit हमें पीछे से टानी तो उसके लिएक मैं अलग function ना लाँगा उसी में ज्यादा study नहीं पगाऊंगा ठीक है तो मेरे पास simply देखे तीन function होगे एक function यह वाला function जो mostly मैंने सारी buttons को इस पर handle किया है दूसरा function all clear और एक function में आता हूँ clear सिर्फ clear मतलब एक-एक करके clear करना है एक-एक करके clear करना है कैसे करेंगे सबसे पहले मैं text field निकालोंगा text field से अपना data निकालोंगा that means उस पे कौन सा expression लिखा हुआ है ex अब इस ex से हमें last digit हटा देनी है तो मैं लिकूँगा ex is equal to length of ex मतलब यह जाएगा length of ex minus 1 तक एक कम तक और फिर text field dot delete सबसे पहले आप सारा delete कर दो starting से लेकर end तक और उसके बाद text field dot insert insert 0 पे अपना ex कर दो most probably यह आपका सही कर देगा एक-एक digit delete कर देगा एक digit हटा देगा और आप इस function को लगा दो clear बटन पे ठीक है तो यहां पे आओ command और command में आप अपना clear button simply देदो कौन सा clear और अब आप program को right click करो run करो अभी देखते हैं अगर कोई problem होगी तो simply देखे 1 2 और clear करते हैं देखे 2 गया 3 गया 1 गया परफेक्ट ठीक है तो हमारा यहां normal board का calculator ready है अब देखे इसकी height हलकी सी हम लोग क्या कर देते हैं छोटी कर देते हैं इतना open हो या इतना open हो इतना open हो ठीक है तो हम लोग क्या करते हैं हलका अपनी window की height क्या करते हैं थोड़ा सा छोटी कर देते हैं तो हम लोगों ने देखे, height कहा specify किया था, height specify किया था, हम लोगों ने यहाँ पे, तो इस 600 है, इसको हम कर देते हैं, अपनी 600 की, कितना था भाई, 600 था, इसको कर देते हैं, 570, ठीक है, right click करके run करते हैं, तो अभी भी और छोटी करनी है, तो 550 कर देते हैं, 550, ठीक है, अब perfect है आपका calculator, तो अभी हम लोग next video में बहुत सारी जे करने वाले, next video में हम लोग इसका पूरा scientific mode पूरा बनाएंगे, साथ ही साथ में, अभी देखो, इसमें बहुत सारी दिक्कत है, इसमें दिक्कत ही है, कि जब आप run कर रहे हैं, तो यह right top पे open हो रहा है, यहाँ पर हम चाहते हैं, कि मेर चूज कर पाएंगे mode का, उस पर चूज कर पाएंगे कि मिया मुझे scientific mode पे जाना, जैसे scientific mode पे जाओगे, simply यह हट जाएगा, और यहाँ पर दूसरी buttons आ जाएंगे, फिर जब आप normal mode पे जाओगे, तो दूसरी button आ जाएंगे, यह वाली button फिर से वापस आ जाएंगे, तो हम अब ही तक आपने चैनलों को सब्सक्राइब ने किया, तो हमारे चैनलों को जाके सब्सक्राइब कर लेजिए, क्योंकि हम लोग उखाते हैं, best content with quality, ठीक है, thank you for watching this video, bye bye